Hello viewers, welcome to Kusum's kitchen. मैं हूँ वंदना और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ लजीज, टेस्टी और डिलीशियस गाजर और मटर की सब्ज़ी की ये रेसिपी। I am sure आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करते हुए जाइएगा। बेल आइकन है नीचे, उसे एक बार प्रेस कर देंगे तो मैं कोई भी नया वीडियो शेयर करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम यहाँ पर डिले नहीं करते हैं, गाजर और मटर की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। गाजर और मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं तो यहाँ मैंने फोर गाजर ली थी, ऑरेंज कलर की गाजर है मेरे पास। पील करने के बाद इसे मटर के दाने के साइज़ में कट कर लिया है और एक कप मेरे पास मटर है जो मैंने कैंड मटर यूज़ की है। अब हमें बनाना है प्योरे। तो प्योरे बनाने के लिए एक ग्राइंडर जार में मैंने डाल दिया है थ्री ग्रीन चिलीज़ और साथ ही में जाता है फोर इंचेस के लगभग जिंजर का पीस, यानी कि अदरक का टुकड़ा। यह है बिल्कुल छोटा सा अनियन का पीस, यानी कि प्याज। आपको ये बहुत कम डालना है, अदरवाइज़ ये बीच बीच में वैसे ही अंकल बन जाएंगे और हमारी सब्ज़ी को डोमिनेट करेंगे और पूरा टेस्ट इनकी तरफ चला जाएगा। सो हमने बहुत छोटा अनियन लिया है, एक टमाटर जाता है और अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ है मेरे पास एक छोटा सा लेमन का पीस, इसका क्या करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। एक पेन को मैंने रख दिया है कि इस पर हीट होने के लिए और इसमें मैं डाल दूंगी फोर स्पून क्लेरिफाइड बटर और घी। घी घी में जब हम इस सब्ज़ी को बनाते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छे से आता है, बहुत लजीज सी आपकी सब्ज़ी बनती है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहें तो कुकिंग ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। घी को हम गर्म होने देते हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये थोड़ा सा हींग और एसफेटिडा और ये जाता है हमारा हाफ स्पून क्यूमिन सीड और जीरा। जैसे हमारा जीरा क्रैक हो जाता है, अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो भी हमने टमाटो, जिंजर और अनियन और ग्रीन चिली का प्योरे बनाया था। इसे ऐड कर देने के बाद हम अब कुकिंग करने वाले हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर। और अगर आपने सुना होगा अपने घर में जो बड़े होते हैं वो हमेशा हमें यही कहते हैं कि जब भी आप धीमी आंच पर या लो फ्लेम पर कुकिंग करते हैं वो खाना बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप ट्राई करके देख सकते हैं, इसका डिफरेंस सच में आपको समझ में आएगा। जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे आपको कैसे पता चलेगा कि वो क्यों हमें बार बार ये कहते हैं कि लो फ्लेम पर कुकिंग करें। मैं यहाँ पर लो फ्लेम पर ही कुकिंग कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो आप ये ट्राई कर सकते हैं, अगर आप जल्दबाजी में कर रहे हैं देन आप अपने अकॉर्डिंग जा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं थोड़ी देर में ही इसमें ऑयल सेपरेट होने लगा है और, और मैं थोड़ी देर इसे कुक कर लेती हूँ ताकि ये अच्छे से ऑयल अपने आप में से रिलीज़ कर दें और उसके बाद हम इसके अंदर जो बाकी के स्पाइसेस हैं वो ऐड कर लेंगे।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ से जो साइड्स में से ऑयल सेपरेट अच्छे से होने लगा है। सो अब बारी आती है ड्राई स्पाइसेस ऐड करने की। तो मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ one one fourth spoon turmeric powder और हल्दी पाउडर, साथ ही में रेड चिली पाउडर है वन स्पून और यहाँ धनिया पाउडर मैं ऐड करूँगी हाफ़ स्पून। तो red chilli powder, green chillies और सॉल्ट हमेशा आप अपने ही टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करें। ये सभी का अपने अपने टेस्ट पे डिपेंड करता है, किसी को कम चाहिए किसी को ज़्यादा। एक मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से कुक कर लेंगे ताकि जो ड्राई स्पाइसेस हमने ऐड किए हैं उनका रॉ फ्लेवर है वो चला जाए और ये अच्छे से भुन जाए। मसाले जो हैं वो लगभग भुन चुके हैं, अच्छे से इनमें से फ्लेवर की खुशबू आने लगी है। और अब हम इसके अंदर जो हमने गाजर काट के रखी हुई है वो डाल देंगे। मैं यहाँ पर सिर्फ गाजर को पहले डालूँगी और रीज़न ये है कि जो मटर है वो मेरे पास कैंड मटर है और कैंड मटर जो होती है वो ऑलरेडी कुक होती है। सो मुझे यहाँ अगर एक साथ में डाल दूँगी तो सब कुछ मैशी हो जाएगा। पहले मैं गाजर को कुक करूँगी और उसके बाद में मैं मटर डालूँगी। और अगर आपके पास फ्रेश मटर है तो दोनों चीज़ों को आप साथ में ही डाल करके कुक करें। गाजर को मैंने इसके अंदर डाल दिया है और अब हम इसके अंदर डाल देंगे सॉल्ट। तो सॉल्ट हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने हाफ स्पून सॉल्ट ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और उसके बाद हम इसे ढक करके और कुक करेंगे जब तक कि हमारी गाजर जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाती। पानी मैंने इसमें डाल दिया है, हाफ कप के लगभग मैंने पानी डाला है इसमें। मिक्स करके हम इसे ढक देंगे और उसके बाद हम इसे दो तीन मिनट के बाद चेक कर रहे हैं। तो तीन मिनट हो चुके हैं। पहले तो हम इसे देख सकते हैं कितनी अच्छी दिख रही है। ऑयल इसमें ऊपर आ गया है, जो घी हमने डाला था सॉरी, वो ऊपर आ गया है। काफ़ी अच्छे से इसमें खुशबू भी आ रही है और घी के साथ में जो कुकिंग होती है ना उसका वैसे ही फ्लेवर और जो अरोमा आता है वो बहुत ही डिफरेंट होता है। सो, पहले हम एक पीस निकाल के चेक कर लेते हैं। गाजर काफ़ी हार्ड है। मैं इसे कवर के करके दो मिनट और कुक कर चुकी हूँ। अभी ये दो मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, काफ़ी अच्छे से गाजर हमारी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसके अंदर जो हमारे काउ पीस यानी कि मटर है वो ऐड कर देंगे और आप देख सकते हैं इनका कलर काफ़ी एकदम ग्रीन और उसके साथ में ऑरेंज। हाँ, मैं एक चीज़ तो आपको बताना ही भूल गई, ये है वन फोर्थ स्पून ऑफ गरम मसाला और ये है दो से तीन चुटकी के लगभग इलायची का पाउडर जो हमने इसमें डाल दिया है। इसे मिक्स कर देंगे। और जो चीज़ मैं आपको बताना भूल गई थी वो फिर से भूल ना जाऊँ, उससे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि जो ऑरेंज गाजर है, मेरे पास यही अवेलेबल थी, इसलिए मैंने इसमें ये यूज़ किया है। आपके पास अगर रेड गाजर अवेलेबल हो जाती है तो वेल एंड गुड, आप वो यूज़ करें, कलर काफ़ी अच्छा आएगा। फ्रेंड्स, ये देखने में तो बहुत ही सिंपल लग रही है और 10 मिनट में बन कर के रेडी भी हो जाती है, पर ये सब्ज़ी जो है ना वो खाने को बिल्कुल स्पेशल बनाने वाली है, क्योंकि बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत लजीज होती है। अगर इसे आप सर्दियों में ट्राई नहीं करेंगे ना तो आपकी जो सर्दियाँ हैं वो यूँ ही निकल जाएगी। यहाँ पर मैंने दो ग्रीन चिलीज़ को स्लिट करके इसमें डाल दिया है, क्योंकि मेरे घर में सभी लोग खाना स्पाइसी पसंद करते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करें चिलीज़ को। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और ये सारी चीज़ें अच्छे से मिलजुल जाएँ, इसके लिए मैं इसे ढक करके एक मिनट के लिए और कुक करने वाली हूँ। एक मिनट के बाद मैं आपको ढक्कन खोल के दिखा रही हूँ। ये देखिए हमारी सब्ज़ी दिख रही है ना एकदम डिलीशियस। एक हैंडफुल मैंने यहाँ पर करिएंडर लीव्स यानी कि हरा धनिया चॉप करके डाल दिया है, जो इसमें बहुत अच्छा टेस्ट लेके आने वाला है। और मैंने आपसे कहा था कि बिगनिंग में कि ये जो लेमन है इसे एक तरफ रख रही हूँ, वो लेमन मैंने यहाँ पर स्क्वीज़ कर दिया है इसके अंदर, क्योंकि यहाँ पे हमारी मटर और गाजर है स्वीट, लेमन इसको थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर देगा। और ये है शुगर, बिकॉज़ मेरी जो गाजर है वो इतनी स्वीट नहीं थी जैसे कि इंडिया में होती है, वहाँ की जो गाजर होती होती है तो वही टेस्ट मुझे चाहिए था, थोड़ा सा मीठा और थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर। तो मैंने यहाँ पर शुगर ऐड किया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर दें। मिक्स करें, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब बारी आती है प्लेटिंग करने की, तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ गर्मा गर्म रोटी के साथ में। आप भी इसे बनाएं, सर्दियाँ यूँ ही नहीं चली जाएँ। गाजर मटर बनाएं और एंजॉय करें सर्दियों में। देखिए लग रही है ना एकदम डिलीशियस। हाँ फ्रेंड्स, आप सभी से एक स्पेशल रिक्वेस्ट है, सबसे पहले तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर दें, शेयर कर दें। और हाँ, घर में जो भी हम खाना बनाते हैं ना, कई बार ऐसा होता है कि वो एक्स्ट्रा बन जाता है और बाद में हम उस खाने को डस्टबिन में फेंक देते हैं। प्लीज़ कभी भी ऐसा ना करें, हमेशा अपने आसपास उन लोगों को देखें जिन्हें उस खाने की ज़रूरत है और वो खाना उन तक ज़रूर पहुँचाएँ। हमारा गाजर मटर बन करके रेडी हो गया है, बनाइए, एंजॉय करें और खुश रहें। Thanks for watching.
Please.
Can you turn it slowly, slowly like this? Okay.
Yeah. See, what I can do, I can walk on trees. Yeah, you did, See that? Now, now you make it work. Yeah, I want that. Yay!